नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, आइए आज हम सभी जानते हैं गाजर के फायदे और नुकसान के संबंध में। स्वास्थ्य विशेषज्ञों की माने तो गाजर स्वास्थ्य के लिए सर्वोत्तम आहार में से एक है। गाजर अनेक पौष्टिक गुणों से भरपूर है। इसमें विटामिन ए, सी, के और B eight, pantothenic acid, folate, potassium और लौह, तांबा और मैग्नीज जैसे और भी खनिज एवं विटामिन निहित हैं। गाजर को जो स्वास्थ्य के लिए अत्यंत उपयोगी बनाता है वो है इसमें उच्च मात्रा में मौजूद फाइबर और बीटा कैरोटीन। और अच्छी बात तो यह है कि गाजर पूरे वर्ष बाजार में आसानी से उपलब्ध होती है। आप इसको अपने सलाद में मिलाकर खा सकते हैं या फिर सब्जी या सूप या फिर मिठास से भरे जूस का भी सेवन कर सकते हैं। आइए अब हम सभी जानते हैं सबसे पहले कि गाजर से क्या-क्या फ़ायदे हमको हो सकते हैं। गाजर के फ़ायदे सबसे पहले आँखों के लिए। जी हाँ, गाजर से सबसे उत्तम स्वास्थ्य गुणों में से एक है स्वस्थ दृष्टि। गाजर में विटामिन ए की उच्च मात्रा पाई जाती है, जिसका आँखों के स्वास्थ्य से सीधा संबंध या सकारात्मक संबंध है। इसके अलावा गाजर में उपस्थित बीटा कैरोटीन मोतियाबिंद और उम्र से संबंधित मोतियाबिंद के खिलाफ आँखों की रक्षा करता है। तो आज ही से गाजर खाना आरंभ करें और अपनी आँखों को स्वस्थ रखें। गाजर के रस के फायदे आपको कैंसर से भी दूर रखते हैं। गाजर के कैंसर रोधी गुण इसके स्वास्थ्य लाभ की अन्य उपलब्धि हैं। गाजर में उच्च मात्रा में निहित कैरोटीनॉइड एंटीऑक्सीडेंट शक्तियों से भरपूर हैं और शरीर को फ्री रेडिकल्स क्षति से बचाते हैं और शरीर की इम्यूनिटी को बढ़ावा देकर उसे बीमारियों से लड़ने की क्षमता प्रदान करते हैं। अनुसंधानों में यह बात साबित किया गया है कि गाजर में उपस्थित फाइटोन्यूट्रिएंट्स और अन्य घटक कैंसर के विकास को बाधित करने में सक्षम हैं। ज़्यादातर अध्ययनों के अनुसार गाजर के रस का एक डेढ़ कप कुछ हफ्तों के लिए दैनिक रूप से पीने से कैंसर पर महत्वपूर्ण सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। इसके अलावा गाजर का नियमित सेवन फेफड़ों, कोलेस्ट्रॉल और प्रोस्टेट कैंसर के खतरे को कम करने में भी उपयोगी हैं। गाजर के अन्य लाभों में से एक है कि ये आपके ब्लड प्रेशर को सामान्य रखता है। गाजर दिल और ब्लड प्रेशर के रोगियों के लिए अत्यंत फायदेमंद है। यह बीटा कैरोटीन, अल्फा कैरोटीन और लूटेइन से भरपूर है, जो काफ़ी अच्छे जो काफ़ी अच्छे एंटीऑक्सीडेंट्स हैं।
और कोलेस्ट्रॉल का विरोध करने में और दिल का दौरा पड़ने के खतरे को कम करने में भी मददगार हैं। इसके अलावा गाजर में पोटेशियम आपके रक्त वाहिकाओं और धमनियों को शिथिल कर रक्त प्रवाह और परिसंचरण को बढ़ाता है, जिससे हृदय प्रणाली पर कम तनाव पड़ता है। तो अगली बार जब भी आपको तनाव महसूस हो और आपका ब्लड प्रेशर बढ़ने लगे तो फटाफट एक गाजर का सेवन आप कर लें। गाजर खाने के फ़ायदों में से एक मुख्य फ़ायदा है कि ये मौखिक स्वास्थ्य को सुधारता है। जी हाँ, गाजर आपके मौखिक स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। इस स्वास्थ्यवर्धक एवं स्वादिष्ट सब्जी को चबाकर खाने से दांत के मैल एवं उसमें फंसे भोजन के कण दूर हो जाते हैं, जो आपके दांत एवं मसूड़ों को साफ रखने में मदद करते हैं। इसके अलावा गाजर सलाइवा के उत्पादन को उत्तेजित करते हैं और स्वाभाविक रूप से क्षारीय होने की वजह से मुंह में एसिड के प्रभाव को संतुलित करते हैं। इसका क्षारीय प्रभाव मुंह में बैक्टीरिया के विकास पर भी रोक लगाता है, जो कैविटी, मुंह से दुर्गंध और अन्य मौखिक स्वास्थ्य समस्याओं को दूर रखता है। गाजर विटामिन सी का भी एक प्रचुर स्रोत है, जो योजी तंतु दांत एवं मसूड़ों के स्वास्थ्य को सुनिश्चित करता है। तो सालों साल अपने दांत एवं मसूड़ों को स्वस्थ रखने के लिए गाजर को मज़े से चबा चबा करके आप खाएं। इसके साथ साथ गाजर के गुण हैं दिल की बीमारी में भी उतने ही ज़्यादा लाभकारी। जी हाँ, हार्वर्ड विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों द्वारा किए गए शोध के अनुसार जो लोग रोज़ाना गाजर का सेवन करते हैं उनमें 68 परसेंट तक स्ट्रोक से ग्रस्त होने की संभावना कम हो जाती है। इसके अतिरिक्त दैनिक रूप से एक गाजर खाने से 68 परसेंट तक दिल के दौरे के खतरे को कम किया जा सकता है, जिसका श्रेय गाजर में मौजूद बीटा कैरोटीन के उच्च स्तर को दिया जाता है। स्ट्रोक होने के खतरे को कम करने के लिए कम से कम पाँच बार एक हफ्ते में गाजर खाना शुरू कर दें आप। गाजर खाने के एक अन्य लाभों में से है कि ये आपके चेहरे को निखारता है, यानी कि आपकी खूबसूरती को निखारता है। एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन ए का एक प्रचुर स्रोत होने की वजह से गाजर आपकी त्वचा को खूबसूरत बनाता है, आपकी त्वचा में निखार और स्वास्थ्य के लिए भी साथ साथ ये बहुत ही उपयोगी होता है। गाजर सूर्य की हानिकारक अल्ट्रावायलेट किरणों से त्वचा की रक्षा करती है और क्षतिग्रस्त त्वचा के ऊतकों के सुधार में भी मदद करती है। गर्मियों में गाजर का रस पीने से गाजर त्वचा के लिए एक शक्तिशाली प्राकृतिक सूर्य ब्लॉक के रूप में कार्य करती है। यह त्वचा को नम रखती है और मुहासे, रंजकता, धब्बे और असमान त्वचा टोन से त्वचा का बचाव करती है। इसके अलावा गाजर त्वचा को स्वस्थ, चमकदार और जीवंत रखने के लिए भी उपयोगी है। त्वचा को एक नया निखार देने के लिए आप गाजर से चेहरे के लिए एक सरल और आसान सा मास्क बना सकते हैं। थोड़े से शहद में दो बड़े चम्मच कसे हुए गाजर को मिक्स करें और चेहरे और गर्दन के क्षेत्र पर इस पेस्ट को लगाएँ। मास्क के अच्छी तरह से सूखने पर इसे गर्म पानी से अच्छे से धो लें। इसके साथ साथ गाजर से आपका पाचन तंत्र भी बेहद मजबूत होता है। इसके साथ साथ गाजर का लाभ होता है कि ये आपके पाचन स्वास्थ्य को सुधारता है। जी हाँ, इस कुरकुरी सब्जी में पर्याप्त मात्रा में आहार फाइबर शामिल है, जो पाचन स्वास्थ्य को बनाए रखने में अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। गाजर में उपस्थित फाइबर मल त्याग क्रिया को नियमित एवं उत्तेजित तो करता ही है, परंतु साथ ही में यह मल को पाचन तंत्र के माध्यम से आसानी से पारित करने के लिए भी मददगार है। इसके अलावा यह अमाशय रस के स्राव को उत्तेजित करता है। गाजर का उपयोग लीवर की रक्षा करने में भी किया जाता है। गाजर आपके लीवर की पर्यावरण रसायन के विषाक्त प्रभावों से रक्षा करती है। इसमें उच्च मात्रा में विटामिन ए पाया जाता है, जो शरीर से विषाक्त पदार्थों के निकास में एक अहम भूमिका निभाती है। इसके अतिरिक्त यह लीवर में पित्त एवं जमा हुए वसा यानी कि फैट को कम करने में सहायक है। इसमें घुलनशील फाइबर भी अच्छी मात्रा में पाया जाता है, जो मल त्याग की क्रिया को उत्तेजित कर आपके लीवर और कोलन को अच्छा रखने में मदद करता है। नियमित रूप से गाजर का सेवन लीवर में जलन, सूजन एवं संक्रमण को कम करता है, जिससे हेपेटाइटिस, सिरोसिस और पित्त स्थिरता जैसी लीवर समस्याओं से लीवर को संरक्षण मिलता है। इसके अलावा गाजर मधुमेह में भी लाभकारी होता है। यह मधुमेह को नियंत्रित करता है। गाजर में भले ही उच्च चीनी सामग्री पाई जाती है, लेकिन यह अभी भी जो लोग मधुमेह रोगी हैं उनके लिए एक स्वास्थ्यवर्धक विकल्प है, क्योंकि गाजर में उपस्थित प्राकृतिक चीनी शरीर द्वारा आसानी से ग्रहण किया जा सकता है। हालांकि गाजर एक अपेक्षाकृत उच्च ग्लाइसेमिक सूचकांक है, परंतु इसका ग्लाइसेमिक लोड बहुत ही कम है। इसके अलावा गाजर में निहित कैरोटेनॉइड रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रित कर उसे कम करने में मदद करते हैं। यह इंसुलिन प्रतिरोध को भी प्रभावित कर मधुमेह रोगियों को मधुमेह से लड़ने में मदद करते हैं। गाजर में मौजूद महत्वपूर्ण जैविक क्षारीय तत्व रक्त शर्करा के स्तर को संतुलित करने में मददगार हैं। स्वस्थ जीवन जीने के लिए मधुमेह से पीड़ित लोग रोजाना एक कप पके हुए गाजर का सेवन कर सकते हैं, उनको लाभ होगा।
इसके अलावा गाजर के रस के फायदे आपकी बढ़ती उम्र को भी रोकने में होते हैं। यदि आप आगे आने वाले कई सालों तक खूबसूरत और जवान दिखना चाहते हैं तो कुछ सोचिए मत और अभी से ही रोजाना गाजर खाना आरंभ कर दीजिए। गाजर को उम्र छुपाने और बुढ़ापे से लड़ने के लिए बेहद ही उपयोगी औषधि माना जाता है। बढ़ती हुई उम्र को मात देने की कला की वजह से इसे शक्तिशाली बुढ़ापे को कम करने वाली सब्जी की भी उपाधि दी गई है। यह मुख्य रूप से गाजर में बीटा कैरोटीन की उपस्थिति के कारण है, जो मेटाबॉलिज्म को संचालित कर कोशिकाओं के स्वास्थ्य को सुनिश्चित करता है। इसके अलावा विटामिन सी का समृद्ध स्रोत होने की वजह से गाजर कोलेजन के उत्पादन में भी सहायक है। कोलेजन त्वचा के लचीलेपन को बनाए रखने में अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, जो झुर्रियाँ, रेखाएं और उम्र बढ़ने के अन्य लक्षण को रोकने में मदद करता है। युवा स्थिति को बनाए रखने के लिए बस रोजाना गाजर के रस का एक गिलास आपको सेवन करना चाहिए। लेकिन जो भी औषधि होती है, हम आपको बताते हैं कि उसका जितना फ़ायदा होता है उसी के साथ-साथ उसका लॉस भी आपको हो सकता है, ये भी जानना बेहद ज़रूरी होता है। तो अभी तक तो हमने आपको फ़ायदा बताया, लेकिन आइए अब इससे होने वाले नुकसानों को जानते हैं। चूँकि गाजर स्वादिष्ट होने के साथ-साथ एक बहुत ही उत्तम स्वास्थ्यवर्धक आहार भी है, तो इसकी संभावना बहुत ज़्यादा है कि आप इसका अत्यधिक सेवन कर लें। परंतु इसके अत्यधिक सेवन से सावधान रहें, क्योंकि इसका ज़्यादा मात्रा में सेवन करने से आपको कुछ एक दुष्प्रभावों का सामना करना पड़ सकता है। जैसे कि गाजर बीटा कैरोटीन का एक बहुत ही अच्छा स्रोत है, जो आपके शरीर में विटामिन ए की कमी की आपूर्ति करता है। परंतु यदि आप इसका सेवन बहुत अधिक मात्रा में करेंगे तो इससे आपके शरीर का रंग फीका पड़ सकता है। संभवतः आपको गाजर से एलर्जी हो सकती है। गाजर में चीनी का स्तर उच्च है, इसीलिए यदि आप मधुमेह से ग्रस्त हैं तो गाजर का सेवन कच्चे रूप में ना करके उबाल करके करें। आप अधिक मात्रा में गाजर खाने से आपके शरीर द्वारा मैग्नीशियम, लौह, कैल्शियम, जिंक इत्यादि खनिजों के अवशोषण पर असर पड़ सकता है। यदि आप उचित मात्रा में गाजर का सेवन करेंगे तो इससे आपके पाचन स्वास्थ्य में सुधार आ सकता है। वहीं दूसरी ओर अधिक मात्रा में इसका उपयोग करने से आपको गैस, दस्त, पेट फूलना, पेट दर्द इत्यादि जैसी पाचन संबंधी विकारों का सामना करना पड़ सकता है। अधिक मात्रा में गाजर या फिर उसके जूस का सेवन करने से स्तन का दूध का स्वाद बदल जाता है, इसीलिए स्तनपान करा रही महिलाओं को इसका सेवन सीमित मात्रा में ही करना चाहिए। हमने जो भी बातें और बीमारियां बताई, इसका आपको ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि गाजर एक स्वादिष्ट आहार होता है।
सब्जी है, इस वजह से लोग इसका ज़्यादा मात्रा में सेवन कर लेते हैं। इसीलिए बहुत ज़्यादा नहीं खाना चाहिए इसको। आप अगर संतुलित मात्रा में लेते हैं तो हमने जो भी लाभ आपको बताए, ये सारे लाभ आपको इससे प्राप्त होंगे। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए गाजर के फ़ायदों से रिलेटेड। अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।